Hello friends, welcome to my channel health tips, the best pregnancy centric channel. Pregnancy के दौरान कई गर्भवती महिलाओं को रात को सोते समय बहुत ही तेजी से पैरों में दर्द होने लगता है, पैरों में ऐंठन होने लगती है और इसी को leg cramps कहते हैं और ये एक बहुत ही आम समस्या है। तो क्या होते हैं leg cramps, आज मैं आपको बताऊंगी और साथ ही इसके क्या उपाय हो सकते हैं, आप इससे कैसे बच सकते हैं, ये सारी जानकारी जानने के लिए आप मेरी वीडियो को अंत तक जरूर देखें बिना स्किप किए। और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। पैरों में ऐंठन गर्भावस्था की दूसरी और तीसरी तिमाही में बहुत ज्यादा होता है और जब गर्भावस्था में वजन बढ़ता है, प्रेगनेंसी में सूजन आना और थकान होना, ये सारी समस्याएं होने लगती हैं। तो पैरों और टांगों में दर्द ऐंठन की समस्या सामान्य तौर पर दूसरी और तीसरी तिमाही में होती है। बहुत अधिक ऐंठन होने पर यह कुछ दिनों तक दर्द बना रह सकता है, लेकिन इसके बारे में ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। ऐंठन की वजह से ये दर्द बहुत तेज भी हो सकता है और ये करीब दस मिनट तक बना रह सकता है, मगर इसकी वजह से आपकी मांसपेशियों को कोई भी क्षति नहीं पहुंचती है। leg cramps होने की सटीक जानकारी तो विशेषज्ञों के पास भी नहीं है, लेकिन हाँ, ये कहा जा सकता है कि अगर आपका वजन बहुत ज्यादा बढ़ गया है तो आपके वजन के कारण आपकी टांगों की मांसपेशियां थक जाती हैं और इसके बाद जब आप आराम करती हैं तो इससे आपको ऐंठन होने लगती है। इसके अलावा रक्त संचरण में आए बदलावों के कारण भी आपकी टांगों पर असर पड़ सकता है। गर्भ में आपका शिशु आपकी नसों और रक्त नलिकाओं पर दबाव डालता है, जिससे खून आपकी टांगों में आता और जाता रहता है। और इसका एक कारण यह भी हो सकता है कि गर्भावस्था के दौरान आपके शरीर में लवणों की कमी हो जाती है और यही मांसपेशियों के ऐंठन की वजह बन जाती है। इसका एक अन्य कारण प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, जो कि आपकी मांसपेशियों को प्रभावित करता है, ये भी हो सकता है और माना जाता है कि हार्मोन गर्भावस्था के दौरान पैरों की ऐंठन के लिए जिम्मेदार होता है। यह ऐंठन थकान और वाटर रिटेंशन के कारण रात में ज्यादा होती है। साथ ही कैल्शियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम की कमी की वजह से पैरों में ये समस्या बनी रह सकती है। अगर आपको भी रात को सोते समय अचानक से पैरों में दर्द हो जाए या leg cramps हो जाए तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए ये मैं आपको आगे बता देती हूँ। अगर आपको अचानक से leg cramps पड़ जाए तो आप उठ जाइए और आपके पैरों को खिंचाव दीजिए। इसके लिए आपको करना क्या है कि अपनी टांगों को सीधा करें और अपनी टखनी और टांगों की उंगलियों को धीरे-धीरे ऊपर की तरफ खींचें। ऐसा करने में शुरुआत में आपको दर्द तो होगा, लेकिन दर्द धीरे-धीरे ठीक हो जाएगा। अचानक दर्द होने पर आप तुरंत उठकर चहल करना शुरू करें और साथ ही जिस पैर में आपको ऐंठन हुई है उस पैर में धीरे-धीरे मांसपेशियों पर आप मालिश करिए। तो इस तरीके से आप ये सब टिप्स अपनाकर अपने पैरों की ऐंठन को दूर करिए। और ये जो दर्द है ये एकदम से तो नहीं जाता है, इसलिए अचानक से इस तेज दर्द को आप कम तो कर सकते हैं लेकिन इसे शांत नहीं कर सकते। तो आपको इसके बाद भी अपने पैरों को स्ट्रेच करते रहना है और साथ ही अपने पैरों को क्लॉकवाइज टू एंटी क्लॉकवाइज घुमाते रहिए। तो अब बात करते हैं गर्भावस्था के दौरान मांसपेशियों की ऐंठन से बचाव के बारे में। तो इस दौरान आप जितना ज्यादा हो सके पानी पीजिए और सोने से पहले भी आप पानी पिए, क्योंकि सोते समय भी शरीर से काफी ज्यादा तरल पदार्थ निकलते हैं। साथ ही उन कामों से परहेज करिए जिनसे आपको थकान लगती है। तो थकान लगने वाले कार्य आप ना ही करें और पर्याप्त आराम करें। इसके साथ ही लंबे समय तक एक ही जगह पर खड़े ना रहें।
या फिर पालती मारकर ना बैठें। और अगर आपको ऑफिस में बैठकर एक ही जगह पर ज्यादा देर तक काम करना होता है तो आप अपने टखने को घुमाते रहिए और साथ ही अपने पैरों की उंगलियों को भी हिलाते डुलाते रहिए और प्रतिदिन व्यायाम करिए। इसके लिए आप अपने पैरों को 30 बार आगे और पीछे झुकाएं, खिंचाव बनाएं और इसके बाद हर पैर को 8 बार एक ही दिशा में घुमाएं और फिर 8 बार दूसरी दिशा में घुमाइए। और हो सके तो सोने से पहले आप हल्के गर्म पानी से स्नान जरूर करें। इसके साथ ही पोटेशियम का अधिक सेवन करने के लिए केले, पके हुए आलू, पका हुआ पालक और मलाई रहित दूध लें। पानी के अलावा आप अन्य तरल पदार्थ जैसे नारियल पानी, नींबू पानी का सेवन करें। इससे भी आपके पैरों की ऐंठन में काफी ज्यादा आराम मिलेगा। पैरों में ऐंठन से दर्द काफी देर तक हो रहा है तो ये एक गंभीर समस्या हो सकती है। और अगर आपके दर्द वाले हिस्से में सूजन आ गई है, रेडनेस आ गई है तो आप डॉक्टर को जरूर दिखाएं, क्योंकि काफी कम मामलों में ऐसा देखा गया है कि नसों में रक्त के थक्के जम जाते हैं और इसमें इलाज की आवश्यकता होती है। तो आप बिना देरी किए हुए डॉक्टर से जरूर परामर्श लीजिए। तो ये थी जानकारी गर्भावस्था के दौरान पैरों और टांगों में ऐंठन के बारे में। कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। मेरी इस वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे चैनल HEALTH TIPS को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy and thanks for watching my videos.